नमस्कार साथियों, Knowledge study lalit की वीडियोज में आपका स्वागत है। साथियों, यहाँ पर हम रोज बातचीत के दौरान प्रयोग होने वाले सेंटेंसेस के बारे में बात करेंगे। गाइज, इन सेंटेंसेस को आप अपनी रोज करने वाली बातचीत में प्रयोग कर सकते हैं। चलिए गाइज, बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। गाइज, वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें रोजाना ऐसी वीडियो को पाने के लिए। आपका पहला सेंटेंस नंबर एक है, मेरा रूम खचपच हो रखा है, मुझे इसे ठीक ठाक करने दो। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे, my room is messed up, let me arrange it. Sentence number दो है, मुझे एक तकिया चाहिए। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे, I need a pillow. Guys, तकिया के लिए यहाँ पर पिल्लो का प्रयोग किया गया है। सेंटेंस नंबर तीन है, मैं तकिए के बिना नहीं सो सकता। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे, I can't sleep without a pillow. Sentence number चार है, क्या मैं पंखा चला दूं? इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे, do I switch on the fan. इसके अलावा guys, shall I switch on the fan भी आप इसको बोल सकते हैं। सेंटेंस नंबर पांच है, आज बहुत ज्यादा गर्मी है। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे, it's terribly hot today और it's blistering heat today. Guys, इस वाक्य को भी आप दोनों तरह से बोल सकते हैं। इसके अलावा गाइज, टेरिबली का मतलब बहुत या फिर भीषण रूप से और भयानक भी होता है। सेंटेंस नंबर छह है, आज कड़कड़ाती ठंड है। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे, it's a bitter cold today और it's a shivering cold today. Guys, इस वाक्य को भी आप दोनों तरह से बोल सकते हैं। इसके अलावा गाइज, यहां पर बिट्टर, शिवरिंग का मतलब कंपकंपी, कड़कड़ाती और तेज आदि होता है। सेंटेंस नंबर सात है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे, a cool breeze is blowing. Sentence number आठ है, पंखे की स्पीड बढ़ा दो। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे, increase the speed of the fan. इसके अलावा guys, speed up the fan इस तरह से बोल सकते हैं। सेंटेंस नंबर नौ है, बारिश ने मौसम को खुशनुमा कर दिया है। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे, the rain has made the weather pleasant. Sentence number दस है, इन्वर्टर ठीक से काम नहीं कर रहा है। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे, inverter is not functioning well. Guys, functioning का मतलब कामकाज और कार्य पद्धति आदि होता है। सेंटेंस नंबर ग्यारह है, जैसी आपकी मर्जी, इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे एस यू विश। गाइज, इस प्रकार के वाक्यों को आप अपनी रोज होने वाली बातचीत में आराम से प्रयोग कर सकते हैं। सेंटेंस नंबर बारह है, भगवान की कृपा से मैं सुरक्षित हूं। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे By God's grace I am safe. Sentence number तेरह है, माफ कीजिएगा मुझे थोड़ी देर हो गई। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे Sorry I got little late. Sentence number चौदह है, इस दवा से आपका बुखार उतर जाएगा। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे Your fever will go down with this medicine. Guys, go down का मतलब उतर जाना, कम हो जाना आदि होता है। सेंटेंस नंबर पंद्रह है, मुझे चक्कर आ रहे हैं। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे I am feeling giddy और I am feeling dizzy. Guys, इस वाक्य को भी दोनों तरह से बोल सकते हैं। गाइज, गिड्डी और डिजी दोनों का मतलब होता है चक्कर आना। फ्रेंड्स, हर वीडियो में कई सारी नई चीजों के बारे में सीखेंगे। सेंटेंस नंबर सोलह है, आकाश में बादल ही बादल छाए हुए हैं। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे The sky is overcast with clouds. Guys, overcast का मीन्स मेघयुक्त, बादलों से घिरा हुआ आदि होता है। सेंटेंस नंबर सत्रह है, आज उमस बहुत ज्यादा है। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे It is very humid today. Guys, humid का मीन्स होता है नमी, उमस आदि होता है। सेंटेंस नंबर अठारह है, हवा बंद है। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे The wind is still. Guys, still का मीन्स होता है शांत, मंद आदि होता है। सेंटेंस नंबर उन्नीस है, कृपया स्थिर रहें, मुझे अपनी तस्वीर लेने दें। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे Please stand still, let me take your photograph. Sentence number बीस है, ये दवा खाली पेट लेना। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे Take this medicine on an empty stomach. Sentence number इक्कीस है, मौसम अचानक खराब हो गया है। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे The weather has suddenly turned bad. Guys, suddenly का मतलब होता है अचानक, एकाएक कोई हरकत होना या फिर किसी चीज का बदलना, रंग बदलना, मिजाज बदलना आदि होता है। यहां पर भी एकाएक मौसम बदलने की बात हुई है। सेंटेंस नंबर बाईस है, सड़कें बारिश के पानी से भरी हुई हैं। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे। Roads are filled with rainy water. Sentence number तेईस है। क्या बकवास है? इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे। What nonsense. Sentence number चौबीस है। शाबाश, इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे। Well done. गाइज, यह वीडियो का लास्ट सेंटेंस है। सेंटेंस नंबर पच्चीस है। देख के, संभल के। इस सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे। Watch out. Guys, watch out का मतलब होता है ध्यान रहे। गाइज, मुझे उम्मीद है कि आपने वीडियो में कुछ न कुछ नया जरूर सीखा होगा। फ्रेंड्स, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब करें रोजाना ऐसी वीडियो को पाने के लिए। फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे हम किसी और वीडियो को लेकर, तब तक आप मुझे इजाजत दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।